Welcome to FRONTAGE International Education System, where satisfaction exceeds your expectation. आज का हमारा टॉपिक है seven most important uses for spoken English. ये सेवन यूजेस SpokenEnglish के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इमेंस इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं एक एक करके सेवन मोस्ट इंपॉर्टेंट यूज के बारे में। संज्ञा प्लस छुपता या छुपती या छुपते नहीं छुपाने से, noun plus can be never hidden however hard you try. यानी आप नाउन को वहाँ पे रख करके इस तरह के सेंटेंस को, बहुत सेंटेंस को बना सकते हैं। तो आइए एग्जाम्पल्स को देखते हैं। इश्क छुपता नहीं छुपाने से, love can be never hidden however hard you try. आंसू छुपता नहीं छुपाने से, tears can be never hidden however hard you try. Mummy छुपती नहीं छुपाने से, mummy can be never hidden however hard you try. पापा छुपते नहीं छुपाने से, पापा can be never hidden however hard you try. खुशी छुपती नहीं छुपाने से, happy can be never hidden however hard you try. यानी आप संज्ञा को रख करके छुपती नहीं छुपाने से, छुपता नहीं छुपाने से, इस तरह के सेंटेंस को, बहुत सेंटेंस इस तरह के सेंटेंस को बनाते रहिए, थिंकिंग एबिलिटी बढ़ाते रहिए, कॉन्फिडेंस को बढ़ाते रहिए। तो चलिए देखते हैं सो ऑन, इस तरह से आप बनाते रहिए। अगले, अब देखते हैं अगले यूज को। Keep+v4, पहचान, क्रिया ते प्लस रहिए, रहो या रहें। Keep+v4, v4 का मतलब वी वन आई एन जी। तो आइए एग्जाम्पल्स को देखते हैं। मुस्कुराते रहिए, कीप स्माइलिंग। जाते रहिए, कीप गोइंग। खाते रहिए, कीप ईटिंग। किताबें अध्ययन करते रहें, कीप स्टडिंग बुक्स। लगे रहिए, keep doing something, so on. यानी इस तरह से सेंटेंस को बनाते रहिए, कॉन्फिडेंस को बढ़ाते रहिए और सेंटेंस को बनाते रहिए। SpokenEnglish पॉइंट ऑफ व्यू से इमेंस इंपॉर्टेंट है और आपका कॉन्फिडेंस बढ़ते जाएगा बनाएंगे तो। तो चलिए देखते हैं अगले सेंट अगले यूज को। Use of it plus auxiliary verb plus noun या प्रोनाउन। इसमें तीन पार्ट्स हैं, है, हो, हूँ, था, थे, थी और गागेगी। आप देख पा रहे हैं। तो चलिए मैं है, हो, हूँ से स्टार्ट करता हूँ। मैं ही तो हूँ, इट इज़ आई। तुम ही तो हो, इट इज़ यू। श्याम ही तो है, इट इज़ श्याम। विद्यालय ही तो है, it is a school, so on. इस तरह से सेंटेंस को आप मैं ही संज्ञा और सर्वनाम रख के सेंटेंस को बढ़ाते रहिए। इस तरह से अब था, थे, थी वाले को भी देख लेते हैं। मैं ही तो था, इट वाज आई। पागल ही तो था, इट वाज मैड। मजदूर ही तो था, इट वाज लेबर। किसान ही तो था, it was farmer, so on. इस तरह से सेंटेंस को बढ़ाते रहिए।
तो गागेगी वाले को भी देख लेते हैं। मैं ही तो रहूँगा, इट विल बी आई। पैसा ही तो रहेगा, इट विल बी मनी। समय ही तो रहेगा, it will be time, so on. इस तरह से आप सेंटेंस को बनाते रहिए, कॉन्फिडेंस बढ़ाते रहिए, थिंकिंग एबिलिटी को बिल्डअप करते रहिए। तो चलिए देखते हैं अगले रूल्स को। जीना सिर्फ मेरे लिए, मेरे के जगह पे कुछ भी रख करके आप सेंटेंस को बना सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। जीना सिर्फ मेरे लिए, लिए लिव ओनली फॉर मी। जीना सिर्फ दोस्त के लिए, लिव ओनली फॉर फ्रेंड। जीना सिर्फ देश के लिए, live only for the country. जीना सिर्फ परिवार के लिए, live only for the family. जीना सिर्फ पढ़ाई के लिए, लिव ओनली फॉर स्टडिंग। इस तरह से आप मेरे लिए के जगह पे उस दोस्त के लिए, फैमिली के लिए, इस तरह से सेंटेंस को बढ़ाते रहिए। बढ़ाने से क्या होगा, आपका SpokenEnglish में रुचि बढ़ते जाएगा और कॉन्फिडेंस बढ़ते जाएगा। तो चलिए देखते हैं आगे। ये अगले यूज है डू प्लस वी वन या must plus V one. Do plus V one करके बनाएं या मस्ट प्लस वी वन करके बनाएं। जैसे एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। अवश्य आइए, डू कम या मस्ट कम, दोनों में से कोई एक करके बना सकते हैं। अवश्य जाइए, डू गो, जरूर खाओ, डू ईट, जरूर समय पर दवा लीजिए, must take medicine on the time, अवश्य दूसरों की सहायता कीजिए, do help others, so on. इस तरह से सेंटेंस को आप खुद बनाते रहिए। तो चलिए देखते हैं अगले रूल्स को। यूज ऑफ एज क्विक एज या एज सुन एज, जितना जल्दी हो सके प्लस क्रिया, क्रिया कुछ भी हो आप उसको रख करके सेंटेंस का यूज करें। तो एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। जितना जल्दी हो सके आइए, come as quick as you can, come as soon as you can. जितना जल्दी हो सके अंग्रेजी बोलना सीखिए, learn how to speak as quick as you can. जितना जल्दी हो सके वहाँ जाइए, go there as quick as you can. इस तरह से जितना जल्दी हो सके जाइए, खाइए, पीजिए, सोइए, रोइए, उठिए, मुस्कुराइए, दिल धड़काइए, तरपाइए। इस तरह से आप सेंटेंस का यूज़ करते रहिए। तो चलिए देखते हैं लास्ट यूज़ को। Use of don't plus V one, यानी मत प्लस क्रिया, नहीं प्लस क्रिया या ना प्लस क्रिया, डोंट प्लस वी वन। एग्जाम्पल्स को देखते हैं। वहाँ मत जाओ, डोंट गो देयर। चिंता मत करे, डोंट वरी। वर्ग में हल्ला मत करे, don't make a noise in the class. ज़्यादा काबिल मत बनो, डोंट बी ओवर एडवांस। ऐसा मत करो, डोंट डू सो। यहाँ मत आओ, डोंट कम हेयर। इस तरह से मत जाओ, मत खाओ, मत सो, मत रो, मत उठो, मत मुस्कुराओ, मत दिल धड़काओ। इस तरह से आप सेंटेंस का यूज़ करते रहें, अपने कॉन्फिडेंस को बिल्डअप बढ़ाते रहें और थिंकिंग एबिलिटी को बढ़ाते रहें और SpokenEnglish में इंटरेस्ट को जगाते रहें। तो चलिए spoken English, competitive English, English grammar, ten twelve degree English syllabus and many more के लिए हमसे जुड़े रहें। इससे जुड़ी कोई डाउट हो तो कमेंट करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, have a nice day.